दुनिया में हर वस्तु जिसका वजूद है, उसने कभी न कभी जन्म जरूर लिया है, चाहे वह कुछ भी हो। हमारी धरती का भी कभी जन्म हुआ था। हालांकि यह घटना बहुत पहले घटी थी और ये घटना घटने के बाद कैसे सभी चीजों का जन्म हुआ है, कैसे सोरमंडल का जन्म हुआ है, कैसे सूर्य का जन्म हुआ है और जिस जगह chandrayaan 3 बैठा है उस चंद्रमा का जन्म कैसे हुआ है और कैसे हमारे मानव जीवन का जन्म हुआ है, कैसे कैसे मानव जीवन में उपयोग आने वाली सभी वस्तुओं का अस्तित्व सामने आया है, किस तरह मानव इन सभी को प्रभावित कर रहा है। आइए हम इन ढेर सारी बातों का जवाब इस वीडियो में जानेंगे। आपका स्वागत है वर्ल्ड अवेयरनेस पर। पृथ्वी का निर्माण और विकास कैसे हुआ था, इसको जानने से पहले हमें जानना होगा सौरमंडल का निर्माण कैसे हुआ। सौरमंडल का निर्माण जानने के लिए हमें आज से तकरीबन पाँच अरब वर्ष पीछे जाना होगा। वैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार सौरमंडल का निर्माण सौर निहारिका, अंतरतारकीय धूल और गैस के कण से हुआ। यह सौर निहारिकाएं उस समय हमारी आकाशगंगा का चक्कर लगा रही थीं। सौरमंडल के निर्माण को समझने वाले मॉडल का नाम सोलर नेबुला है। इस मॉडल के अनुसार सौरमंडल का निर्माण अंतरतारकीय धूल और गैस के एक बड़े घूमने वाले बादल से हुआ, जिसे वैज्ञानिक भाषा में सौर निहारिका कहते हैं। यह सोलर नेब्यूला बिग बैंग 13.8 अरब वर्ष पहले के तुरंत बाद बने हाइड्रोजन, हीलियम और भारी तत्वों से मिलकर बनी थी। आज से तकरीबन 4.5 अरब वर्ष पहले हमारी आकाशगंगा में एक सुपरनोवा विस्फोट हुआ, जिसने इस सोलर नेब्यूला पर भी अपना प्रभाव डाला। इस विस्फोट से निकलने वाली शॉक किरणों से यह सोलर नेब्यूला सिकुड़ने लगी। इसके साथ ही दूसरी शॉक किरण ने नेब्यूला को पूरी तरह घुमा दिया। धीरे धीरे नेब्यूला की घूर्णन गति तेज होने लगी, जिसके परिणाम स्वरूप एंगुलर मोमेंटम, ग्रेविटी और इनर्टिया ने नेब्यूला को प्रोटोप्लेनेटरी डिस्क में बदल दिया, जो पूरी तरह से समतल थी। इतने बड़े बदलाव के कारण छोटे छोटे कण एक साथ इकट्ठा होने लगे, जिससे बड़े बड़े पिंड बनने लगे। इन पिंडों के कोणीय संवेग से नेब्यूला के केंद्र की परिक्रमा करते हुए किलोमीटर आकार के प्रोटोप्लैनेट बनने लगे। इस प्रक्रिया को होने में लाखों वर्ष लग गए। नेब्यूला का सेंटर शक्तिशाली एंगुलर मोमेंटम न होने के कारण जल्दी ही ढह गया। इसके बाद जब तक हाइड्रोजन का हीलियम में परमाणु संलयन शुरू नहीं हुआ, तब तक संपीड़न इसे गर्म करता है और हमारे सौरमंडल में तापमान ऊपर नीचे होता रहता है और इसका निर्माण होता गया। अब जानकारी लेते हैं सूर्य का निर्माण कैसे हुआ। नेब्यूला के केंद्र में अत्यधिक संकुचन से एक टी तौरी तारा विकसित हुआ, जो आगे जाकर सूर्य में बदला।
यह वही सूर्य है जो हमें आज रोशनी और ऊर्जा देता है। इसी बीच नेब्यूला के बाहरी भाग में गुरुत्वाकर्षण ने पदार्थ और धूल के कणों को मिला दिया। इसके बाद बाकी बची प्रोटोप्लैनेटरी डिस्क रिंगों में अलग होने लगी और सूर्य का निर्माण हो गया। और अब जानकारी लेके है हमारी हरी भरी पृथ्वी के बारे में। पृथ्वी का इतिहास इसके निर्माण से लेकर आज तक पृथ्वी के विकास से संबंधित है। प्राकृतिक विज्ञान की लगभग सभी शाखाओं ने पृथ्वी के पास्ट की मुख्य घटनाओं को समझने में साझा किया है, जो लगातार भूवैज्ञानिक परिवर्तन और जैविक विकास की विशेषता है। पृथ्वी का निर्माण आज से लगभग चार पॉइंट चार अरब वर्ष पूर्व हुआ, जो ब्रह्मांड की आयु का लगभग एक तिहाई है। ज्वालामुखी से निकलने वाली गैसों ने संभवतः आदिम वातावरण और फिर समुद्र का निर्माण किया, लेकिन शुरुआत में धरती के वातावरण में oxygen न के बराबर थी। अन्य पिंडों के साथ बार बार टकराने के कारण पृथ्वी का अधिकांश भाग पिघल गया, जिसके परिणाम स्वरूप अत्यधिक ज्वालामुखी उत्पन्न हुए। जब पृथ्वी अपने प्रारंभिक चरण में थी, तब माना जाता है कि एक थिया नामक ग्रह के आकार का पिंड पृथ्वी से टकराया। यह टक्कर इतनी भयंकर थी कि इससे पृथ्वी का एक छोटा सा टुकड़ा टूटकर अलग हो गया, जिसे हम आज के समय में चंद्रमा के नाम से जानते हैं, जो धरती का एक प्राकृतिक उपग्रह है। समय के साथ पृथ्वी ठंडी होती गई, जिससे एक ठोस क्रस्ट का निर्माण हुआ। परिणाम स्वरूप सतह पर तरल पानी के बहाव के लिए जगह बन गई। पृथ्वी के इतिहास को मुख्यतः चार युगों में बांटा गया है, जो इस प्रकार से हैं: हैडियन, आर्कियन, प्रोटेरोजोइक और फैनेरोजोइक। इन अलग अलग युगों में पृथ्वी का विकास अलग अलग तरीकों से हुआ, जिसे हम अगली वीडियो में समझेंगे। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही एक अन्य वीडियो के साथ। तब तक वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।